देश वार में है 21 दनों का लॉकडाउन घर में रहिए सुरपचित रहिए खुद भी बचिए दूसरों को भी बचाईए पियम मोदी ने किया है आवान और न्यूस्टोडे दर्भंगा भी आपसे अपील करता है कि आप 21 दनों तक घर में बंद रहिए घरों से बाहर न निकलिए नमस्कार में संतो उश्चा सुर्वा सुर्खियों से शंस्क्रती इंटर्नेशनल गर्ल्स स्कूल अ यूनिट अफ पब्लिक स्कूल दर्भंगा नियर कंकाली मंदेर रामभाग दर्भंगा अड्मिशन ओपन गर्ल्स नर्सरी तू 7 वोई नर्सरी तू 4 ग्रिल पार्क रेस्टोरेंट अश्रोका लिए सेट ज्वेलर्स ग्रीट रेडियो स्टेशन के निकट दर्भंगा दिल्ली पूब्लिक स्कूल कादिराबाद नियर विट दर्भंगा अड्मिशन ओगर्ण दर्भंगा अड्मिशन इस ग्रीट नर्सरी तू पूब्लिक स्कूल दिल्ली मोर्ड दर्भंगा अड्मिशन ओपन आपका पसंदीदा ब्रेंड आनन्द बेकर्स अब नए अवतार में प्योर विज रेस्टोरेंट साल्ट एंड पीपर के साथ टावर चौक दर्भंगा आज रात बारा बजे से पूरे देश में लॉकडाउन 21 दनों के लिए घर से निकलना बंद पीम मोदी ने रस्ट के नाम संबोधन में किया एलान कहा 21 दिन नहीं माने तो 21 साल पीछे चले जाएंगे चेत नहीं रहे थे लोग दर्भंगा में पुलिस ने दिखाई सकती तो दिखा लॉकडाउन का असर लॉकडाउन में अधिक से अधिक सामान खरिद कर घर ले जाने की होड काला बाजारियों पर सकती छापे मारी शुरू आलू 16 सो रुपे तो प्याज की किमत 22 सो रुपे प्रतिक इंटलता है बाहर से आए लोगों को चिनहित कर की गई स्टांपिंग जलाधिकारी ने कोशांगों का किया निरिक्षन बाहर से आए सभी व्यक्तियों का सर्विक्षन कल तक पूरा करने का जलाधिकारी ने दिया निर्देश और कोरोना के कहर में भी धन्दे पर फुल ड्यूटी दे रहे हैं शराब कारुबारी बड़ी खेप बरामत और समाचार विस्तार के साथ आज रात बारा बचे से पूरे देश में लॉकडाउन 21 दिन के लिए घर से निकलना बंद पी-म मोदी ने रास्ट के नाम संभोधान में किया एलान का 21 दिन नहीं माने तो 21 साल पीछे चल जाएंगे और इस वक्त की बड़ी खबर सबसे बड़ी खबर आज रात बारा बजे से पूरे देश में लॉकडाउन का प्रधान मंत्री ने किया है एलान पूरे 21 दिनों तक के लिए तीन हपते के लिए देश भर में लॉकडाउन कर दिया गया है आज रात बारा बजे से पूरे देश में लॉकडाउन वो अभी तीन हपतों के लिए 21 दिन के लिए करफ्यू जैसा ही समझिये इसको प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने देश के नाम अपने संबोधन में अभी तुरंत यहां बात कही है उन्होंने कहा है कि कोरोना महामारी से लड़ाई के लिए या कदम बहुत आवस्यक है एक किस दिनों के लिए पूरे देश में आज रात 12 बजे से लोगडाउन कर दिया गया है उन्होंने कहा है प्रधान मंत्री ने देशवासियों से अपील की है कि एक किस दिनों के लिए बाहर निकलना भूल जाएए अगर आप बाहर निकलेंगे तो समझिये आपका घर से ब परिवार को बचाना उनकी जिम्मेवारी है और सबसे बड़ी प्रात्मिक्ता भी है प्रधान मंत्री ने कहा है कि यह सकती जरूर है लेकिन यह आवश्चक है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने हाथ जोड़कर प्रात्ना की है देशवासियों से कहा है कि आप जहां हैं वहीं रहें हालात को देखते हुए लॉक डाउन 21 दिनों के लिए किया गया है। उन्होंने कहा है कि आने वाले 21 दिन हर भारतिये के लिए बहुत महत्तपूर्ण है। प्रधान मंत्री ने 21 दिनों के लॉक डाउन के पीछे की थ्योरी स्पस्ट करते हुए कहा है कि हेल्थ एक्सपर्ट्स की माने तो कोरोना वाइरस के साइकल चेन को तोड़ने के लिए 21 दिन जरूरी है 21 दिन नहीं संभले तो 21 साल पीछे चले जाएंगे उन्होंने कहा है कि एक एक भारतिये के जीवन को बचाना उनकी एक मात्र प्राथमिक्ता इस वक्त है लेकिन वह तब हो पाएगी जब जनता उनका साथ देगी उन्होंने जनता कर्फ्यू के लिए भी आभार जताया है देशवासियों का लेकिन सबसे बड़ी खबर इस वक्त जो आ रही है वह प्रधान मंत्री नदे नर्मोदी ने इस पस्ट एलान किया है देशवासियों के नाम अपने संभ अगर आप घर से बाहर एक कदम निकालते हैं तो समझिए आपका बाहर निकला एक कदम पूरे देश पर भारी पर सकता है प्रधान मंत्री नर्यंदर मोदी के इस अपील को निउस टूडे दर्भंगा भी आपसे अपील करता है इस अपील पर कि आप अपने घरों से बाहर निकलें हम लगातार आपको बताते रहे हैं कि आपका घर से बाहर निकलना खत्रे से खाली नहीं है आप घर से बाहर जाएंगे तो कोरोना आपके घर के अंदर आ जाएगा इसलिए आप घर में रहिए यह पहली लड़ाई है जिसमें हमें रुक कर लड़ना है घर के भीतर स साथियों, मैं आज एक बार फिर कोरोना वैस्विक महामारी पर बात करने के लिए आपके बीच आया हूँ. 22 मार्च को जनता करिफ्यू का जो संकल्प हमने लिया था, एक राष्ट के नाते, उसकी सिध्धी के लिए हर भारतवासी ने पूरी संवेदन सिल्ता के साथ, पूरी जिम्मेदारी के साथ अपना योगदान दिया. बच्चे, बुजूर, छोटे, बड़े, गरी, मद्यम, हर वर्क के लोग, हर कोई परिक्षा की इस घड़ी में साथ आया. जनता करिफ्यू को हर भारतवासी ने सफल बनाया. एक दिन के जनता करिफ्यू से भारत ने दिखा दिया कि जब देश पर संकट आता है, जब मानवता पर संकट आता है, तो किस प्रकारत है हम सभी भारतिया मिल करके, एक जुड़ होकर उसका मुकाबला करते हैं. आप सभी जनता करिफ्यू के लिए, उसकी सफलता के लिए प्रसुंसा के पात रहे हैं. साथियों, आप कॉरोना वैस्विक महामारी उस पर पूरी दुनिया की स्थिती को समाचारों के माध्यम से सून भी रहे हैं और देख भी रहे हैं. आप ये भी देख रहे हैं कि दुनिया के समर्थ से समर्थ देशों को भी कैसे इस महामारी ने बिलकुल बेबस कर दिया है. ऐसा नहीं है कि ये देश प्रयास नहीं कर रहे हैं या उनके पास संसाधनों की कमी है. लेकिन कोरोना वाइरस इतनी तेजी से फैल रहा है कि तमाम तैयारियां और प्रयासों के बावजूद इन देशों में चनौवती बढ़ती ही जा रही है. इन सभी देशों के दो महिनों के अध्यान से जो निसकर से निकल रहा है और एक्सपर्स भी यही कह रहे हैं कि इस वैश्वीक महामारी कोरोना से प्रभावी मुकाबले के लिए एक मात्र विकल्प है सोशल डिस्टंसिंग यानी एक दूसरे से दूर रहना अपने घरों में ही बंद रहना कोरोना से बचने का इसके अलावा कोई तरीका नहीं है कोई रास्ता नहीं है कोरोना को फैलने से रोकना है तो उसके संक्रमन की जो साइकिल है उस साइकिल को तोड़ना ही होगा कुछ लोग इस गलत पहमी में है कि सोशल डिस्टंसिंग केवल मरीज के लिए बिमार लोगों के लिए आवशक है ये सोचना सही नहीं सोशल डिस्टंसिंग हर नागरिक के लिए है हर परिवार के लिए है परिवार के हर सदस्ट के लिए है प्रदान मंत्री के लिए भी है कुछ लोगों की लापरवाई कुछ लोगों की गलत सोच आपको आपके बच्चों को आपके माता पिता को आपके परिवार को आपके दोस्तों को और आगे चल करके पुरे देश को बहुत बड़ी मुश्किल में जोंग देंगी अगर ऐसी लापरवाई जारी रही तो भारत को इसकी बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ सकती है और ये कीमत कितनी चुकानी पड़ेगी इसका अंदाजा लगाना भी मुश्किल है साथियों पिछले दो दिनों से देश के अनेग भागों में लॉकडाउन कर दिया गया है राज्य सरकार के इन प्रयासों को बहुत गंबीरता से लेना चाहिए हेल्थ सेक्टर के एक्सपर्स और अन्य देशों के अनुभवों को ध्यान में रखते हुए देश आज एक महत्वपून लिने करने जा रहा है आज रात आज रात बारा बजे से पूरे देश में द्यान से सुनिये पूरे देश में आज रात बारा बजे से संपूर देश में संपूर लोकडाउन होने जा रहा है हिंदुस्तान को बचाने के लिए हिंदुस्तान के हर नागरिक को बचाने के लिए आपको बचाने के लिए आपके परिवार को बचाने के लिए आज रात बारा बजे से गरों से बहार निकलने पर पूरी तरह पाबंदी लगाई जा रही है देश के हर राज्य को हर केंद्र सासित प्रदेश को हर जिले हर गाव हर कस्पे हर गली मौले को अब लॉकडाउन किया जा रहा है यह एक तरह से कर्फ्यू ही है जनता कर्फ्यू से भी कुछ कदम आगे की बात जनता कर्फ्यू से जड़ा जाजा सक्त कौरोना महामरी के खिलाप मिरनायक लड़ाई के लिए यह कदम अब बहुत आवश्यक है निश्चित तोर पर इन लॉकडाउन की एक आर्थिक कीमत देश को उठानी पड़ेगी लेकिन एक एक भारतिय के जीवन को बचाना आपके जीवन को बचाना आपके परिवार को बचाना इस समय मेरी बारत सरकार की देश की हर राचे सरकार की हर स्थानी निकाई की सबसे बड़ी प्रात्विकता है और इसलिए मेरी आप से प्रारतना है और मैं हाद जोड़ के प्रारतना करता हूं कि आप इस समय देश में जहां भी है वही रहे अभी के हालात को देखते हुए देश में ये लोकडाउन 21 दिन का होगा तीन सब्ता का होगा और जब मैंने पिछली बार आप से बात की थी तब मैंने आप से कहा था कि मैं आप से कुछ सब्ता मांगने के लिए आया हूँ आने वाले 21 दिन हर नागरिक के लिए हर परिवार के लिए बहुत ही महत्पवून है हेल्थ एक्सपर्स की माने तो कोरोना वाइरस की संक्रमन साइकिल तोड़ने के लिए कम से कम 21 दिन का समय बहुत एहम है अगर ये 21 दिन नहीं संबले तो देश और आपका परिवार 21 साल पीछे चला जाएगा अगर ये 21 दिन नहीं संबले तो कई परिवार हमेशा हमेशा के लिए तबाह हो जाएगे और मैं ये बात एक प्रधान मंत्र के तौर पर नहीं आपके परिवार के सदस्य के नाते कह रहा हूं इसलिए बाहर निकलना क्या होता है ये 21 दिनों के लिए भूल जाएगे गर में रहे गर में रहे और एक ही काम करें कि अपने घर में ही रहे साथियों आज के फैसले ने देश व्यापी लॉकडाउन ने आपके घर के दरवाजे पर एक लक्षमन रेखा खींच दी है आपको ये याद रखना है कि घर से बहार पढ़ने वाला आपका सिर्फ एक कदम आपका सिर्फ एक कदम कौरोना जैसी गंभीर महामारी को आपके घर में ले आ सकता है आपको ये याद रखना है कि कई बार कौरोना से संक्रमित व्यक्ति शुरुवात में बिल्कुल स्वस्थ लगता है वो संक्रमित है इसका पता ही नहीं चलता और इसलिए एहतियात बरतिये अपने घरों में रहिए वैसे जो लोग घर में हैं वो सोशल मीडिया पर नए नए तरीकों से बहुत इनोवेटिव तरीके से इस बात को बता रहे हैं एक बैनर जो मुझे भी पसंद आया मैं आपको भी ये बहुत कम शब्दों में संदेश दिखाना चाहता हूँ कोरोना यानि कोई रोड पर ना निकलने कोई रोड पर ना निकलने साथियों एक्सपर्ट का ये भी कहना है कि आज अगर किसी व्यक्ति में कोरोना वाइरस पहुंचता है तो उसके सरीर में इसके लक्षन दिखने में कई कई दिन लग जाते हैं इस दोरान वो जाने अंजाने हर उस व्यक्ति को संकर्मित कर देता है जो उसके संपर्क में आता है वर्ल हेल्थ और्गनाइजेशन की रिपोर्ट बताती है कि इस महामारी से संकर्मित एक व्यक्ति सुनिए एक व्यक्ति सिर्व हपते दस दिन में सेंकडों लोगों तक इस बेमारी को पहुँचा सकता है यानि ये आँख की तरह तेजी से फैलता है वर्ल हेल्थ और्गनाइजेशन का ही एक और आंकडा बहुत महत्वपूर्ण है साथ्यों दुनिया में कोरोना वाइरस से संकर्मित व्यक्तियों के संख्या को पहले एक लाग तक पहुँचने में 67 दिन लग गए थे यानि एक लाग तक पहुँचने में 67 दिन उसके बाद सिर्फ ग्यारा दिन में सिर्फ ग्यारा दिन में ही एक लाग नए लोग संकर्मित हो गए यानि दो लाग हो गए सोचिए पहले एक लाग लोग संकर्मित होने में 67 दिन लगे और फिर इसे 2 लाग लोगों तक पहुँचने में सिर्फ 11 दिन लगे ये और भी बयावा है कि दो लाख संक्रमित लोगों से तीन लाख लोगों तक ये बिमारी पहुँचने में सिरफ चार दिन लगे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कोरोना वाइरस कितनी तेजी से फैलता है और जब ये फैलना शुरू करता है तो इसे रोकना बहुत मुश्किल होता है साथ्यों यही वज़े हैं कि चीन, अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, स्पेन, इटली, इरान जैसे अनेग देशों में जब कोरोना वाइरस ने फैलना शुरू किया तो हालात बे काबू हो गए है और ये भी याद रखिये इटली हो या अमेरिका, इन देशों की स्वास्त सेवा, उनके हस्पिटल, उनके यहाँ आदूनिक संसाधन, पूरी दुनिया में बहत्रीन है, उनकी व्यवस्ताएं बहत्रीन मानी जाती है बावजुद इसके ये देश कोरोना का प्रभाव कम नहीं कर पाए सवाल ये कि इस स्थिति में उमीद की किरान कहा है? उपाय क्या है? विकल्प क्या है? साथियों, कोरोना से निपटने के लिए उमीद की किरान, उन देशों से मिले अनुभव है, जो कोरोना को कुछ हद तक नियंतरित कर पाए हप्तों तक इन देशों के नागरीक गरों से बार नहीं निकले इन देशों के नागरीकों ने सत प्रतिशत, हंड्रेट परसंट सरकारी निर्देशों का पानन किया और इसलिए ये कुछ देश अब इस महामारी से बाहार आने की और बढ़ रहे हैं हमें भी ये मान कर चलना चाहिए कि हमारे सामने सिर्फ और सिर्फ यही एक मार्ग है एशह पंता हा हमें गर से बाहार नहीं निकलना है चाहे जो हो जाएं गर में ही रहना है सोच्यल डिस्टंसिंग प्रदान मर्द्री से लेकर के गाउं के छोटे से नागरीक तब सब के लिए कोरोना से तभी बचा जा सकता है जब घर की लक्ष्मन रेखा न लांगी जा है हमें इस महामारी के वाइरस का संक्रमन रोकना है इसके फैलने की चेन को तोड़ना है साथियों भारत आज उस स्टेज पर है जहां हमारे आज के एक्षन तै करेंगे कि इस बड़ी आपदा के प्रभाव को हम कितना कम कर सकते हैं ये समय हमारे संकल्प को बार बार मजबूत करने का है ये समय कदम कदम पर संयम बरतने का है आपको याद रखना है जान है तो जहान है साथियों ये धैरिय और अनुशाशन की घड़ी है जब तक देश में लॉक्डाउन की स्थिती है हमें अपना संकल्प निभाना है अपना बचन निभाना है मेरी आप से हाथ जोड़ करके प्रार्थना है कि घरों में रहते विए आप उन लोगों के बारे में सोचिए उनके लिए मंगल काम ना करिए जो अपना कर्तब निभाने के लिए खुद को खत्रे में डाल कर काम कर रहे हैं उन डॉक्टर्स उन नर्सेज पैरा मेडिकल स्टाप पैतोलोजिस उनके बारे में सोचिए जो इस महामारी से एक एक जीवन को बचाने के लिए दिन रात अस्पताल में काम कर रहे हैं अस्पताल प्रसाशन के लोग एंबिलन्स चलाने वाले ड्राइवर बॉर्ड बॉइश उन सभाई कर्वर्चेरियों के बारे में सोचिए जो इन कठीन परिस्थितियों में दूसरों की सेवा कर रहे हैं आप उन लोगों के लिए प्रार्षना करिए जो आपकी सुसाइटी आपके महलों आपकी सडकों सारवजनिक स्थानों को सैनिटाइज करने के काम में जुटे हैं जिसमें और जिसके कारण इस वाइरस का नामों निशान न रहे आपको सही जानकारी देने के लिए 24 गंटे काम कर रहे मेडिया के लोगों के बारे में भी सोचिए जो संक्रमन का खत्रा उठाकर सडकों पर अस्पतालों में है आप अपने आसपास के पुलीस कर्मियों के बारे में सोचिए जो अपने घर परिवार की चिंता किये बिना आपको बचाने के लिए आपके परिवार को बचाने के लिए दिन रात ड्यूटी कर रहे हैं और कई बार कुछ लोगों के गुस्ता खेके भी शिकार हो जाते हैं, गुस्सा भी जेल रहे हैं। साथियों, कौरोना, बैश्विक महामारी से बनी स्थितियों के बीच, केंद्र और देश भर की राज सरकारें तेजी से काम कर रही हैं। रोज मरा की जिन्दगी में लोगों को असुविदा ना हो, इसके लिए निरंतर कोशिश कर रही हैं। सभी आवशक बस्तुओं के सप्लाई बनी रहें, इसके लिए सभी उपाय किये गए हैं, और आगे भी किये जाएंगे। निश्चित तोर पर संकट की ये घड़ी गरीबों के लिए भी बहुत मुश्किल वक्त लेकर आई हैं। केंद्र सरकार, राज सरकारों के साथ, समाच के अन्य संगठन, सिविल सुसाइटी के लोग, गरीबों को मुस्रिबत कम हो, इसके लिए निरंतर जुटे हुए हैं। गरीबों की मदद के लिए अनेकों लोग साथ आ रहा है, साथियों, जीवन जीने के लिए जो जरूरी है, उसके लिए सारे प्रयासों के साथ ही, जीवन बचाने के लिए, जीवन बचाने के लिए, जो जरूरी है, उसे सर्वोच्च प्रात्विक्ता देनी ही पड़ेगी। इस वैश्विक महामारी से मुकामला करने के लिए, देश की स्वास्त सुविधाओं को तैयार करने का काम केंद्र सरकार लगातार कर रही है। वीश्व स्वास्त संगाथन, भारत के बड़े चिकित्साव और अनुसंदान संस्तानों, तता स्वास्त विश्यसग्यों की सलाह और सुझाओं पर कार्य करते हुए, सरकार ने निरंतर फैंसले भी लिए हैं। अब कोरोना के मरीजों के इलाज के लिए देश के हेल्थ इंफास्रक्टर को और मजबूत बनाने के लिए केंद्र सरकार ने आज पंदरा हजार करोड रुपिय का प्रावधान किया है। इससे कोरोना से जूड़ी टेस्टिंग फैसलिटीज, पर्सनल प्रोटेक्टिव एक्विप्मेंट्स, आइसोलेशन बेट्स, आइसी यू बेट्स, बेंटिलेटर्स और अन्य जरूरी साधनों के संख्या तेजी से बढ़ाई जाएगी। साथ ही मेडिकल और पेरामेडिकल मेन पावर के ट्रेनिंग का काम भी किया जाएगा। मैंने राज्य सरकारों से अनुरोद किया है कि इस समय सभी राज्यों की पहली प्रात्विक्ता सिर्फ और सिर्फ स्वास्त सेवाएं ही होनी चाहिए। हेल्थ केर ही प्रात्विक्ता होनी चाहिए। मुझे संतोष है कि देश का प्राइवेट सेक्टर भी पूरी तरह से कंदे से कंधा मिलाकर संकट और संकरमन की इस गड़ी में देश वासियों के साफ खड़ा है। प्राइवेट लेप्स प्राइवेट अस्पताल सभी इस चुनोती पूर्ण दौर में सरकार के साथ काम करने के लिए आगे आ रहे हैं। लेकिन साथियों ये भी ध्यान रखिए कि ऐसे समय में जाने अंजाने कई बार अफ़ाएं भी बहुत जोर पकरती हैं। और अफ़ाएं के ट्राविल करने की ताकत भी बहुत होती है। मेरा आप से आग्रह है कि किसी भी तरह की अफ़ा और अद्न विश्वास से बचें। आपके द्वारा केंद्र सरकार, राज सरकार और मेडिकल फेटेनिटी द्वारा दिये गए निर्देश और सुझाओं का पालन करना बहुत जरूरी है। मेरी आप से प्रार्थना है किस बिमारी के लक्षणों के दवरान बीना डॉक्टरों की सला के कोई भी दमान न ले। किसी भी तरह का खिलवाड आपके जीवन को और खत्रे में डाल सकता है। साथियों मुझे विश्वास है हर भारतिय संकट की इस गड़ी में सरकार के स्थानिय प्रसासन के निर्दोशों का पालन करेगा। 21 दिन का लोकडाउन लंबा समय है लेकिन आपके जीवन की रक्षा के लिए आपके परिवार की रक्षा के लिए उतना ही महत्वपुन है हमारे पास यही एक महत्वपुन रास्ता है। मुझे विश्वास है हर हिंदुस्तानी इस संकट का न सिर्फ सफलता से मुकाबला करेगा बलकि इस मुश्किल घड़ी से विजय होकर निकलेगा। आप अपना ध्यान रखिए अपनों का ध्यान रखिए और आत्म विश्वास के साथ कानून नियमों का पानन करते हुए पूरीता संयम बरते हुए विजय का संकल्प करके हम सब इन बंधनों को स्विकार करें। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। ग्लोइंग एंजल्स इंगलिस स्कूल कीप्स यूर चिल्डेन वन स्टेप अहेड। ज्वैलरी की दुनिया का चमकता सितारा आभुसन जो चुरा लेंगे आपका दिल। दगरू से ड्वैलर्स, जीम रोड, रेडियो इस्टेशन के निकट, दर्भंगा, हॉल मार्क ज्वैलरी की पूरी स्रिंखला, सोना, चांदी एवं हीरों के मनमोह का भुसन, किसना एवं जोर्बा के डायमंड्स की अनुखी रेंज, आभुसनों की सुदता जांचें, बिल दर्भंगा, quality study material for all subjects, impeccable administration, high quality and trained faculties, online test series, doubt-solving session and special help desk, personalized coaching and motivational seminars, well-equipped rich library, safe campus, transport facility, reasonable fee, come, see and decide. Physics की पढ़ाई मतलब Dynamic Physics Education by Physics Guru Dr. G.P. Singh, near K.S. College, Darbhanga, for 11th, 12th, J.E. Main, Advance and Need. In the field of education, a name to trust upon, Haru English School, Darbhanga, quality education with base transport facility, all the vehicles are enabled with GPS, rich library, will equip separate computer, physics, chemistry, biology and mathematics lab, very good facilities for both indoor and outdoor games, complete school campuses under CCTV surveillance, regular direct contact with parents through SMS alert system, emphasis on all-round development, no readmission charges for old students, five acres, environment friendly campus, all classrooms are as per CBSE norms. For more details, dial 77638-1974. आज रात बारा बज़े से पूरे देस में लॉक्डाउन, 21 दनों के लिए घर से निकलना बंद, PM मोदी ने रस्ट के नाम संबूधन में किया एलान, कहा 21 दन नहीं माने, तो 21 साल पीछे चले जाएंगे. चेत नहीं रहे थे लोग, दर्भंगा में पुलिस ने दिखाई सक्ती, तो दिखा लॉक्डाउन का असर. लॉक्डाउन में अधिक से अधिक सामान खरिद कर घर ले जाने की होड, काला बाजारियों पर सक्ती, छापे मारी शुरू, आलू 16 सो रुपे, तो प्याज की किमत 22 सो रुपे प्रतिक इंटलता है. बाहर से आए लोगों को चिनहित कर की गई स्टांपिंग, जलाधिकारी ने कोशांगों का किया निरीक्षन. बाहर से आए सभी व्यक्तियों का सर विक्षन कल तक पूरा करने का जलाधिकारी ने दिया निर्दैश. और कोरोना के कहर में भी धंदे पर फुल ड्यूटी दे रहे हैं शराब कारुबारी बड़ी खेप बरामत चेत नहीं रहे थे लोग, दरबंगा में पुलिस ने जब दिखाई सकती तो दिखा लॉकडाउन का असर लॉकडाउन का मतलब है अपने आपको आप घर के अंदर बंद रखिए ताले में बंद रखिए जिहां लॉकडाउन सरकारें ऐसे नहीं करती है यह बहुत ही अलग परिस्थिती होती है जब lockdown जैसा कड़ा फैसला लिया जाता है लेकिन बिहार में बिहार के साथ कई अन्य राज्यों में लोग lockdown का महत्तो नहीं समझ रहे थे रविवार को जनता कर्फिव के बाद जब lockdown का एलान हुआ तो सोमवार के दिन तो ऐसा लगा जैसे कोई मेले सा नजारा हो ऐसा लगा lockdown में कोई उत्सब मनाया जा रहा हो बिहार के कई जिलों पटना समेत कई जिलों और खास तोर से दरभंगा में भी lockdown का साफ उलंगन नजरा रहा था ऐसा लग रहा था लोग कोई उत्सब मना रहे हो किसी बड़े उत्सब की तयारी में लगे हो बाजार से अधिक से अधिक सामान खरीद कर घर ले आना चाहते हो और ऐसी स्थिती में अफरा तफरी का एक अलग माहौल क्रियेट हो गया दरभंगा में भी लगातार नियूस टूडे ने आपको पलपल की रिपोर्टिंग दिखाई हमने पूरा कवरेस दिखाई आपको कि किस तरह से लोग लॉकडाउन में अपने अलगी अंदाज में समय को बिशा रहे है कुछ लोगों ने लॉकडाउन का सही डंग से पालन तो किया लेकिन लॉक डाउन के दौरान कुछ लोगों ने इसे उत्सवी माहौल दिया और जब मंगलबार की सुबा भी हमने तस्वीर दिखाई आपको कि किस तरह बाजार में लोग सामान करिदने के लिए उम्रे हुए हैं कुछ लोग केवल मौज मस्ती के लिए अपनी गाड़ियों के साथ बाजार में सहर की शड़कों पर घूम रहे हैं जब यह खबर हमने चलाई तो प्रसासन ने इस पर संग्यान लिया काफी तेजी से संग्यान लिया और आपके चैनल जनता के चैनल नियूज टूड़े का हुआ है बड़ा असर और दिन में जैसे ही हमने यह खबर दिखाई उसके घंटे भर के बाद से ही पूरे एक्शन में आ गई दर्भंगा के पुले सहर की सड़कों पर नाके बंदी कर दी गई गाउं से सहर में गुसने वाली सड़कों पर ऐसे चेक पोस्ट पर नाके बंदी की गई जांच की जाने लगी लोगों से यह पूछा जाने लगा कि आखिर आप कहा जा रहे हैं क्यों जा रहे हैं और किस अमर्जन्सी में आप निकले हुए हैं क्योंकि लॉक्डाउन का अमजने लगे जब पुलिस और प्रसासन ने काफी सखती बरती चेकिंग की जाने लगी लोगों से उनके निकलने की वज़ा पूछी जाने लगी तो लोग समले और दोपहर होते होते सहर की अधिकांद सड़कें दरबंगा में खाली लगने लगी जिन पर लोग मेले से लोगों ने लॉक डाउन के मतलब को समझा और घरों में लॉक हुए लेकिन अभी भी कुछ लोग लॉक डाउन के महत्व को समझ नहीं पा रहे हैं समझे अगर अब भी आप लॉक डाउन के महत्व को नहीं समझेंगे तो बहुत पस्ताएंगे निउस्टूडे दरबंगा आप से अपील करता है सरकार के इस मुहिम में उसका साथ दीजिए क्योंकि सरकार लॉकडाउन कर रही है तो केवल आपके और हमारे लिए लॉकडाउन में अधिक से अधिक सामान खरीद कर घर ले जाने की होड काला बाजारियों पर सकती छापे मारी सुरू आलू 16 सो रुपए तो प्याज की किमाद 22 सो रुपए प्रतिक विंटल ने धारे हुआ लॉकडाउन तो जादा से जादा सामान खरीद कर घर ले जाने में जुट गए लोग और काला बाजारियों ने इसका फायदा उठाना सुरू किया लेकिन प्रसासन ने तुरंत लिया एक्शन 16 सो रुपए प्रतिक विंटल आलू और 2200 रुपए प्रतिक विंटल प्याज के भाव सरकारी दर पर निर्धारे काला बाजारियों पर सिकंजा कसने के लिए च्छापे मारी भी शुरू बाहर से आए लोगों को चिन हित कर की गई स्टांपिंग जलादिकारी ने कोसांगों का किया निरिक्शन सरकार के निर्धेस के आलोक में रज के बाहर से यहां लोटे सभी व्यक्टियों का सर्विक्षन कारी युद दस्तर पर किया जा रहा है सर्वेक्षन करता दोरा उनके घर पर एक पोस्टर भी चिपकाई गई है जिसमें उस व्यक्ति का नाम पता मोबाइल नमबर लिखा गया है बाहर से लोटे व्यक्ति के हाथ पर एक स्टांप भी लगाया गया है वैसे सभी व्यक्तियों को 14 दिनों तक होम कौरिंटाइन किया जाएगा उन्हें अपने घर में ही रहना होगा लेकिन जिस व्यक्ति को अपने घर में रहने में कोई कठिनाई होगी तो वैसे व्यक्ति को गाओं के स्कूल में कुरिंटाइन किया जाएगा इसका मतलब है कि रज के बाहर से आए विक्तियों को 15 दियों तक अलग रखकर उन पर बराबर नज़र रखी जाएगी अगर इस बीच उन में कोरोना के कोई लक्षन नहीं दिखेंगे तो फिर उन्हें सामान निकतिविदिय के लिए छोड़ा जा सकेगा राज में कोरोना वाइरस के बढ़ते प्रकोप को नियुंतिर्ट करने है तो पुर्ण सक्रिय है इस बावत कुल छा कोसांगों का गठन किया गया है सभी कोसांगों में कारे प्रारम्ब हो गया है जिलादिकारी दरभंगा डॉक्र त्याग रा पूरा करें बोले जिलादिकारी डियम दरभंगा डॉक्र त्याग राजा नेसेम ने सभी प्रखंड विकास पतादिकारी अंचला दिकारी प्रवारी चिकित्सा पतादिकारी को राजी के बाहर से आये सभी व्यक्तियों का कल तक पूरा सर्विक्षन कराकर होम सर्विक्षन कराया जा रहा है सर्विक्षन के कारे में आसा कारेकरता ए ए एन एम को लगाया गया है बाहर से आये व्यक्तियों का सर्विक्षन के लिए 24 मार्स त्यृति निर्धारित की गई थी लेकिन कुछ प्रखंडों में आज पूरा पूरा सर्विक्षन नहीं हो पाय इस कारण कल दोपर तक छूटे हुए गाउं में सर्वेक्चन कराने तू निदे सित किया गया है। वहीं सरकार के निदे सनुसार किसी बीमार व्यक्थी के बारे में दूरभास नंबर 104 पर सूचना मिलने पर उनके घड डॉक्टरों की टीम बेज कर उसे चिकित सा सुविधा उपलवद कराई जाएगी। कोरोना के कहर में भी अपने काम पर लगे हैं फुल डिवटी कर रहे हैं अपने धंदे के लिए सराब कारोबारी बड़ी खिप बरामत। मात्रा में बरामत की गई है सराब की बड़ी खिए। में गुप सुटना के अधार पर महाँ चापामारी की गई। चापामारी के कर में एक ट्रक पर सराब लगे हुआ था। सराब और ट्रक को मैं अपने कबजे मिलिया विवसाई भागने में सफल अंधेरा का लाब उठा कर भागने में सफल रहे हैं। ये था तक किसमा चार विदालेंगे आपसे नजरे एक बार फिरेट लाइन सबाज। आज रात बारा बजे से पूरे देश में लॉकडाउन, 21 दिनों के लिए घर से निकलना बंद, पीम मोदी में रस्ट के नाम संबोधन में किया एलान, कहा 21 दिन नहीं माने तो 21 साल पीछे चले जाएंगे। चेत नहीं रहे थे लोग, दर्भंगा में पुलिस ने दिखाई सकती, तो दिखा लॉकडाउन का असर। लॉकडाउन में अधिक से अधिक सामान खरिद कर घर ले जाने की होड, काला बाजारियों पर सकती, छापे मारी शुरू, आलू 16 सो रुपे, तो प्याज की किमत 22 सो रुपे प्रतिक इंटलता है। बाहर से आए लोगों को चिनहित कर की गई स्टांपिंग, जलाधिकारी ने कोशांगों का किया निरिक्षन, बाहर से आए सभी व्यक्तियों का सर्वेक्षन, कल तक पूरा करने का जलाधिकारी ने दिया निर्दैश, और कोरोना के कहर में भी धन्दे पर फुल ड्यूटी दे रहे हैं सराव कारुबारी बड़ी खेप बरामत। के साथ दीजे संदोस को विदा एक बार फिरा हुआन 21 तक लॉकडाउन है घर में रहे हैं नमस्कार जैए तर्वारी खेप बरामत।